सोमवार से उत्तर प्रदेश विधानमंडल का मानसून सत्र शुरू हो रहा है। सर्वदलीय बैठक के बाद समाजवादी पार्टी के मुख्य सचेतक मनोज जी बाहर निकले। मनोज जी, सर्वदलीय बैठक खत्म हुई, किन किन इश्यूज को लेकर के डिस्कशन हुआ, क्या चर्चा हुई?
देखिए, सर्वदलीय बैठक में सरकार की ओर से और माननीय विधानसभा अध्यक्ष जी की तरफ से अपेक्षा की गई कि जो मुख्य विपक्ष है इसका सहयोग रहे चलाने में, तो सदैव सकारात्मक चीज़ों में समाजवादी पार्टी का सहयोग रहा है। किंतु जब उत्तर प्रदेश में आज किसान संकट में है, आधे से ज़्यादा उत्तर प्रदेश के क्षेत्रों में न्यूनतम से कम वर्षा हुई है, नहरों में पानी मिला नहीं है, अघोषित बिजली कटौती रही है, तो आज किसान संकट में है। बेरोजगारी कितनी बड़ी समस्या है, महिला अपराध अपनी जगह खड़ा हुआ हुआ, बच्चियां सुरक्षित नहीं हैं। इन तमाम मामलों को हम चुने हुए प्रतिनिधि हैं और पूरा उत्तर प्रदेश की जनता ये विश्वास करती है कि अकेले समाजवादी पार्टी और आदरणीय अखिलेश यादव जी जो है वो जनता की इन समस्याओं को सड़क से सदन तक उठाते हैं। तो इस बात को मजबूती से हम लाएंगे, चाहे वो महिला अपराध का सवाल हो, चाहे महिला के अपमान का सवाल हो, चाहे आज किसानों की समस्या रही हो या बेरोजगारी की, इन मुद्दों को पूरी मजबूती से समाजवादी पार्टी सदन में उठाएगी।
हालांकि ज्ञानव्यापी का मामला इसमें बड़ा गर्म है, एसआई सर्वे करा रहा है, सत्र शुरू होने जा रहा है, तो क्या समाजवादी पार्टी के एजेंडे में ये मुद्दा है, चर्चा की उम्मीद है?
देखिए, माननीय उच्च न्यायालय का कोई निर्णय है, उस निर्णय पर क्या कार्रवाई हो रही है ये मेरे पूरी जानकारी में नहीं है, लेकिन हमने कहा कि मुद्दा आज है कि बेरोजगारी का दंश न झेल पा रहा नौजवान जो आज आत्महत्या की ओर जा रहा है, किसान आत्महत्या की ओर जा रहा है, किसान और गरीब की थाली में अरहर की दाल तो पहले ही गायब हो गई थी, सब्जी भी नादारत हो गई है। तो आज ये मुद्दे हैं और ये मुद्दे हम समझते हैं कि 25 करोड़ जनता के उत्तर प्रदेश के मुद्दे हैं। इन मुद्दों पर समाजवादी पार्टी काम करेगी।
आखिरी सवाल, ओम प्रकाश राजभर पिछले विधानसभा सत्र में आपके साथ थे, इस बार दूसरी तरफ हैं, हालांकि आपके सहयोगी रहे हैं, चुनाव साथ में मिलकर लड़ा, लेकिन इस वक्त तस्वीर जुदा है, सदन में कुछ अलग दिखेगा इस बार?
देखिए, उनकी एक अलग पार्टी है और अपनी एक अलग पार्टी के वो नेता हैं। ये सही है कि 2022 में वो समाजवादी पार्टी के साथ कुछ सीटों पर अलायंस करके लड़े थे, अब आज वो दूसरी पार्टी में चले गए, तो लोकतंत्र है, मुबारक उनको। लेकिन हम ये भी अपेक्षा करेंगे कि जहाँ गए वहाँ रहें कुछ दिन तक।
कुछ कुछ रहेगा खाम, मतलब उनके जाने का आपको लगता है कुछ असर समाजवादी पार्टी पर रहेगा?
नहीं, समाजवादी पार्टी अपने मुद्दों, विचारों और सिद्धांतों पर लड़ती है। आने जाने वाले लोग आते और जाते रहते हैं। सिद्धांत और विचारधाराएं अटल हैं, अडिग हैं, कभी न टूटने वाली हैं, न कम कभी कमज़ोर होने वाली हैं। और समाजवादी लोग समाजवादी विचारधारा पर ही लड़ाई लड़ते हैं।
बात करने के लिए शुक्रिया। manoj pandey हमारे साथ थे और वो साफ तौर से कहते हैं कि कल से जो सत्र शुरू हो रहा है वो निश्चित तौर पर सरकार के खिलाफ मोर्चा खोलने का एक बड़ा मौका है। हालांकि ओम प्रकाश राजभर का दूसरे खेमे में जाने का वो कोई मलाल नहीं रखते, वो कहते हैं इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। कैमरा पर्सन गोपी गिरी के साथ मोहम्मद शबाब, News18 लखनऊ।